जब आप कोई ऐसा वीडियो देख रहे हो जो आपको बहुत अच्छा लगता हो, उसके बीच में ब्रेक।
अभी डाउनलोड करें तक ऐप।
नमस्कार। जिंदगी में वही आपको मिलता है जिसे हासिल करने का हौसला आप में होता है, जिसको हासिल करने का साहस आप में होता है। तो हौसले को भी बदलना होगा, सोच को भी बदलना होगा, देखने के नजरिए को भी बदलना होगा, लेकिन हौसला बनाए रखना इसलिए जरूरी है। मुश्किल परिस्थितियों में अगर आपने हौसला बनाए रखा तो यकीन मानिए एक दिन दुनिया आपके उदाहरण देगी। और यही वो समय है जब आपको कुछ नया करना है, कुछ बेहतर सोचना है। क्या सोचना है बताने के लिए आपके साथ हैं ज्योतिष गुरु deepak kapoor जी। सर स्वागत है आपका।
जी नमस्कार।
तो आइए सर, सबसे पहले पंचांग जान लेते हैं, फिर आज के दिन को कैसे देखें, कैसे समझें, कैसे अपनी सोच को दुरुस्त करें, यह भी आपसे सीखेंगे। पहले पंचांग।
आज 26 मई 2020 है और मंगलवार का दिन। श्री विक्रमी संवत 2077 है और शक संवत 1942। ज्येष्ठ मास चल रहा है और शुक्ल पक्ष। चतुर्थी तिथि है देर रात 1:09 तक और उसके बाद पंचमी तिथि। आर्द्रा नक्षत्र है सुबह 7:02 तक और उसके बाद पुनर्वसु नक्षत्र। चंद्रमा चल रहे हैं मिथुन राशि में और चंद्रमा कर्क राशि में प्रवेश करेंगे देर रात 1:24। आज भद्रा है दोपहर 1:14 से देर रात 1:09।
और इसी के साथ शुरू होता है rashifal का सिलसिला। मेष और वृषभ हो जाइए तैयार आज के दिन की तैयारी समझने के लिए और खुद को तैयार करने के लिए। तो क्या करें क्या ना करें बताएंगे आपको। आपके साथ हैं ज्योतिष गुरु।
मेष राशि वाले अपने अंदर कुछ ऐसे परिवर्तन लाना चाह रहे हैं जो आपकी मेहनत को बढ़ाएं और आपकी शख्सियत को उभारें। फिर भी जिंदगी के प्रति एक अजीब सी उदासी है जो समय के साथ ही दूर होगी और उससे दूर करने के प्रयत्न आपको लगातार करने होंगे। जिस भी काम से जुड़े हुए हैं उसमें स्थिरता बनाए रखना ही आपके हित में होगा। क्या करना चाहिए इस समय में? अपने बड़े बुजुर्गों पर भरोसा करना होगा और अपने दम पर परिस्थितियों को सुधारने की कोशिश भी करनी होगी। किसी भी तरह का परिवर्तन आपकी मुश्किलों को बढ़ा सकता है, इस बात को भी भली भांति समझ के ही अपने कदम आगे बढ़ाने होंगे। क्या न करें इस समय में? परिश्रम करने वालों की ही जीत होती है और मन हार जाने वाले जिंदगी में सब कुछ हार जाते हैं। इसलिए इतना भी भावुक ना बनते चले जाएं कि आपको हर चीज बुरी लगनी शुरू हो जाए। छोटी छोटी बातों को बिगाड़ के आप अपने लिए मुश्किलें ना खड़ी करते चले जाएं। वृषभ राशि वालों के लिए चुनौतियां थमती चली जा रही हैं और आर्थिक स्थिति बेहतर होती चली जा रही है। ये और बात है कि आपको अपने बनते बिगड़ते हालात पर इस रूप से नजर रखनी होगी कि आपकी आमदनी के साधन बने रहें और इस प्रयास में परिस्थितियां आपकी हर तरह से मदद करती चली जाएं।
लोगों का सहयोग भी मिलेगा और जिंदगी की खुशियां भी बनी रहेंगी। क्या करना चाहिए इस समय? जरूरी नहीं है कि लोगों के प्रति आपके विचार सही हो। आप सोच रहे हैं कि लोग आपके खिलाफ, जबकि ये आपके मन में बिठाया हुआ विचार हो सकता है और हो सकता है वही लोग आपकी किसी ना किसी रूप से मदद भी करना चाह रहे हैं। क्या ना करें इस समय? बेहतर होती हुई आर्थिक स्थिति का मतलब यह नहीं है कि आप किसी एक चीज में जरूरत से ज्यादा पैसा लगाना शुरू कर दें, क्योंकि ऐसा करने से भी आप किसी न किसी तरह के नुकसान को ही बुलावा देते चले जाएंगे और इस समय यही ठीक नहीं।
तो बहुत ध्यान देना इस बात पर कि किसी एक ही चीज में पैसा नहीं फंसाते चले जाना है ताकि आपका किसी भी तरह का बाद में नुकसान ना हो। इससे थोड़ा सा बचना है, इन्वेस्टमेंट बहुत सोच समझ कर। एक सवाल लेंगे ज्योतिष गुरु, पूजा शर्मा का सवाल है। 15/12/1997, 6:38 शाम को इनका जन्म हुआ है दिल्ली में। इन्होंने साइंस स्ट्रीम से रेडियोग्राफर की पढ़ाई की है। अब ये जानना चाहती हैं कि कब तक इनकी एक अच्छी जॉब लगेगी। पढ़ाई किसी वजह से रुक गई थी, घर की शायद आर्थिक स्थिति ऐसी थी जिसकी वजह से इनको अपनी पढ़ाई को बीच में ही रोकना पड़ा। तो कब तक इनका करियर बन पाएगा, एक अच्छी नौकरी लग पाएगी? इन्होंने साइंस स्ट्रीम से रेडियोग्राफर की पढ़ाई की है।
पूजा, आपकी कुंडली है जी मिथुन लगन की और मिथुन राशि की। आपकी महादशा चल रही है जी शनि की और अंतर्दशा चल रही है बुध की अगस्त 2022। पढ़ाई बीच में रुक गई, ये सबसे बड़ी परेशानी की बात है। और जॉब मिलने में आपकी कुंडली में इतनी परेशानी नहीं है क्योंकि जॉब आपको मिल ही जाएगी। एक तो समय अभी बना हुआ है जुलाई से नवंबर 2020 में, और एक अगले साल भी बहुत अच्छा समय है मई जून 2021 में। पर मेरी सलाह ये है और आपकी कुंडली का इशारा भी है कि पहले पढ़ाई पूरी कर लीजिए, जिसके लिए अब अनुकूल समय बना हुआ है।
अभी जुलाई से नवंबर 2020, फिर मई जून 2021, ये दो अच्छे समय हैं। बस कोशिश करनी है किसी भी सूरत में अपनी पढ़ाई को आपको कंटिन्यू करना है। हमें आगे बढ़ना है और अब मिथुन और कर्क के बारे में समझना है ज्योतिष गुरु से। ज्योतिष गुरु, इनके लिए आपको आज का दिन कैसा दिखता है और आज के दिन के लिए इनकी तैयारी क्या होनी चाहिए, कहां पर चूकने की गुंजाइश है और वो चूक इन्हें नहीं करनी है?
मिथुन राशि वालों को ये लग रहा है कि कामकाज की स्थिति जैसे कमजोर पड़ रही और हालात बिगड़ रहे हैं, पर इन्हीं परिस्थितियों से जूझते हुए फिर से अपने हालात को बेहतर करना होगा। जो लोग आपके खिलाफ हो चुके हैं उन्हें भी अपने साथ लेके आगे चलने की कोशिश तो करनी ही पड़ेगी। क्या करना चाहिए समूह? जिंदगी का भरोसा बनाए रखना बहुत अच्छी बात, पर जितना भरोसा खुद पर कर रहे हैं उतना ही भरोसा अगर लोगों पर भी कर लेंगे तो आपसी तालमेल संवर जाएगा और रिश्तों में ऐसी मधुरता आ जाएगी जिसे बनाए रखने से ही आपकी परिस्थितियां बेहतर होती चली जाएंगी। क्या ना करें इस संबंध में? ऐसा ना सोचे कि लोगों की मदद आपकी हर समस्या का हल कर देगी। लोग आपके प्रति अच्छा सोचते हैं, पर ऐसे में आप अपनी कोशिशों को लेके लापरवाह ना होते चले जाएं।
कर्क राशि वाले ही समझ लें कि जो लोग आपको आज बुरे लग रहे हैं वही किसी ना किसी रूप से आपकी मदद भी करते चले जा रहे हैं। कई बार वो अच्छाई हमें नजर नहीं आती, पर जब भी इंसान बाद में पीछे मुड़कर देखता है तो उस अच्छाई का आभास होता है। इसलिए उन लोगों के प्रति शुक्रगुजार बने रहें जो आपके लिए अच्छा सोचते हैं। क्या करना चाहिए इस समय? भरोसा टूट जाए तो परेशानियां बढ़ती हैं, लोगों की अच्छाई भी कमियों के रूप में ही नजर आनी शुरू हो जाती है। आपको इस समय अपने मन में बिठाई हुई हर तरह की नकारात्मकता को हटाना होगा और ऐसा सोचने से भी साथ साथ बचना होगा कि लोग पीठ पीछे आपकी बुराई कर रहे हैं, ये ठीक नहीं है, ऐसा मत सोचिए। क्या ना करें इस समय? मन में बिठाई हुई किसी भी तरह की कड़वाहट आपके लिए गलतफहमी पैदा कर सकती है और वही गलतफहमी आपके लिए नुकसान का कारण बन सकती है। इसलिए अपनी कोशिशों को किसी ऐसे काम में न लगाते चले जाएं जिसमें कोई लाभ होने वाला हो।
तो बिला वजह उस दिशा में अपनी कोशिशें नहीं करनी है जिसका कोई फायदा नहीं होने वाला, जिसका कोई लाभ नहीं होने वाला। तो सही जगह सही कोशिश आपको करनी है। हमें आगे बढ़ना है और सिंह और कन्या राशि अब आपके बारे में समझना है ज्योतिष गुरु से कि आपके लिए यह दिन कैसा है और इस दिन के लिए प्लानिंग क्या होनी चाहिए आपकी तरफ से। तो नोट कीजिए क्या करें और उससे भी जरूरी क्या ना करें।
सिंह राशि वालों की आर्थिक स्थिति ठीक हो रही और रिश्तों को लेकर आपके मन में बहुत सारी घुटन है। किसी प्यार के रिश्ते में ऐसे तकरार की स्थिति पैदा होती चली जा रही है जिसका बुरा असर जिंदगी की बाकी चीजों पर और रिश्तों पर पड़ रहा और आपकी मुश्किलें बढ़ती चली जा रही। क्या करना चाहिए इस समय? अपनों के लिए वक्त निकालना होगा, क्योंकि आपकी मसरूफियत कुछ इस तरह से बन रही है कि आप जिंदगी की बहुत सारी प्राथमिकताओं को भुला के अपनी जिंदगी में कोई एक तरफा रास्ता बना रहे हैं। इस बात को समझ लें कि काम और कारोबार के साथ साथ रिश्तों का तालमेल बनाए रखना भी बहुत जरूरी होता है। क्या ना करें इस समय में? आर्थिक स्थिति को लेकर कोई ऐसे विचार ना बनाए जिसमें आप अपना नुकसान करते चले जाएं। बहुत ज्यादा सोचना या बहुत ज्यादा खुद को परेशान करते चले जाना कभी भी ठीक नहीं होता, क्योंकि ऐसा करने से आपकी सूझबूझ में कमी आ सकती है। हर हाल में धैर्य बनाए रखना जरूरी है ताकि आपसे कोई गलती ना हो जाए। कन्या राशि वालों को अपनों से बहुत सारी उम्मीदें और आपको लग रहा है कि वो उम्मीदें पूरी नहीं हो रही, जबकि आप काम और कारोबार के प्रति अपनी प्राथमिकताओं को पूरी तरह से समझ नहीं पा रहे और मेहनत भी कर रहे हैं, फिर भी आपसी रिश्तों में और अपने प्रदर्शन में कमी आ सकती। क्या करना चाहिए इस समय? घर परिवार में लोगों पे भरोसा करना होगा और लोगों को उस नजर से देखना होगा कि आप उनकी सीमाओं को भी समझें और उनकी मजबूरियों को भी समझें। अगर ध्यानपूर्वक सोचें तो हर व्यक्ति अपनी ओर से अच्छा ही सोचता है और अच्छा ही करना चाहता है, पर देखने का संदर्भ भिन्न हो सकता है और लोगों का नजरिया भी अलग अलग हो सकता है, इसलिए परेशानियां बढ़ती हैं। क्या ना करें इस समय? कामकाज की स्थिति बेहतर हो रही, उसमें किसी भी तरह की कमी ना आने दें। इसलिए अपने मन में कोई ऐसा उतार चढ़ाव ना बनाते चले जाएं जिसके चलते काम के प्रति आपकी रुचि में कोई कमी आ जाए।
तो बहुत ख्याल रखना होगा अपने कामकाज का, और जो एक इंटरेस्ट होता है काम को लेकर उसे कहीं से कमजोर नहीं पड़ने देना है। अपनी रुचि बनाए रखनी है अपने काम को लेकर, तभी आपको अच्छी ग्रोथ, अच्छा समय देखने को मिलेगा। एक सवाल लेते हैं सर, सिप्पी नामदेव ने आपसे पूछा है। डेट ऑफ बर्थ 25/12/1984, 7:40 सुबह इनका जन्म हुआ है, बीना, मध्य प्रदेश। अपनी शादीशुदा जिंदगी के बारे में पूछना चाहती हैं, कुछ माहौल अच्छा चाहती हैं पति पत्नी के बीच का, तो कब वो समय आ रहा है जब खटास दूर होगी और एक अच्छा माहौल बनेगा, पति पत्नी के रिश्ते और सुंदर और सुखद होंगे?
सिप्पी, आपकी कुंडली है जी धनु लगन की और मकर राशि की। आपकी महादशा चल रही है जी बृहस्पति की और अंतर्दशा भी चल रही है बृहस्पति की अगस्त 2020 तक। शादीशुदा जीवन में और मधुरता आए और खुशी आए, आपसी तालमेल बढ़े, बहुत अच्छा विचार है। और आपकी शादीशुदा जीवन जो है वो ठीक है, लेकिन उसमें सुधार की गुंजाइश है, ये कुंडली भी कह रही है। आपको अपने व्यवहार पे थोड़ा सा काम करना होगा, क्योंकि आपके व्यवहार थोड़े से जरा से सख्त है, अपनी बात कहते हैं, अपनी बात मनवाते हैं। आपसी तालमेल में ये चीजें कभी-कभी परेशानियां पैदा करती हैं। और वैसे भी इस प्रयास को बनाए रखिए, 2023 से आपकी शादीशुदा जीवन में बहुत सुधार होगा।
तो बस अपने व्यवहार पर नजर रखनी है, थोड़ा सा और क्या कहें, मीठा बोलने की कोशिश करनी है, समझने की कोशिश करनी है, और यकीन मानिए बहुत बढ़िया आपकी जिंदगी होने वाली है। 2023 से शादीशुदा जिंदगी बहुत बेहतर हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं ज्योतिष गुरु, और अब बात कर लेते हैं तुला और वृश्चिक की। तो इनके लिए आज कैसा है और आज को कैसे समझें, क्या करें, क्या बिल्कुल ना करें।
तुला राशि वालों की पारिवारिक परिस्थितियां ठीक भी हैं, पर फिर भी थोड़ा सा संयम मांगते हैं। कई तरह के ऐसे विचार हैं आपके मन में जिन्होंने आपको परेशान भी कर रखा है और जिसकी वजह से आप अपनी जिंदगी के अच्छे भले सुख को भी पूरी तरह से देख नहीं पा रहे हैं। जैसे क्या करना चाहिए इस समय? खुद पे भरोसा करेंगे तो मेहनत भी उभर कर आएगी, और जब मेहनत उभर कर आएगी तो आपकी उपलब्धियों के द्वार भी खुलते चले जाएंगे। इस समय उस भरोसे में ही कमी नजर आ रही है जिसे जगाए रखने की जरूरत है। क्या ना करें इस समय? कामकाज की स्थिति भी संभली हुई है और हालात भी बेहतर हो रहे हैं, पर कोई ना कोई ऐसा अविश्वास है आपके मन में जिसने आपको परेशान कर रखा है। लोगों के विचार भी इस रूप से बन रहे हैं जिसके चलते लोगों को खुश रखना आसान नहीं है। फिर भी अपनी कोशिशें बनाए रखने की जरूरत है। वृश्चिक राशि वाले कोशिशों के बावजूद सही समय पर सही बात नहीं कह पा रहे और बाद में आपको लगता है कि आपने अपने हालात को ठीक से संभाला नहीं। व्यर्थ में दुखी होते चले जाना भी ठीक नहीं। कोई भी व्यक्ति हर चीज में सफल नहीं हो सकता, कोशिश करनी पड़ती और हालात से कभी-कभी समझौता भी करना पड़ता। क्या करना चाहिए इस समय? अपनी परेशानियों को लोगों पर दर्शाने से बचना होगा और लोगों के हित की बात करेंगे तो आप उनके दिल को जीत भी पाएंगे।
उसके लिए अपने व्यवहार में बहुत ज्यादा शांति बनाए रखने की जरूरत पड़ेगी। क्या ना करें इस समय में, हर छोटी बात को ना तो बहुत बड़ा मान लें और हर छोटी बात को लेके ना तो दुखी होते चले जाएं। जिंदगी का बहुत आसान सा फलसफा है, जिस भी काम से जुड़े हुए हैं उसमें समर्पित रहें और लोगों के प्रति अपनी अच्छाई हर रूप से बनाए रखें। हर चीज को जरूरत से ज्यादा सोचना और खुद को परेशान करते चले जाना ठीक नहीं।
तो जरूरत से ज्यादा किसी भी बात में उलझ जाना, उसको लेकर चिंतित हो जाना, परेशान हो जाना, इसकी कोई जरूरत नहीं है। इस जो मेंटल स्टेट से, इस मानसिक स्थिति से आपको बाहर आना होगा और फिर देखिएगा सब कुछ ठीक है, ऐसी कोई चिंता की बात नहीं है आपके लिए। ज्योतिष गुरु, धनु और मकर, इनके लिए आज का दिन कैसा है? अगर कहीं कोई रत्ती भर भी चिंता की बात है तो उस चिंता को कैसे दूर किया जा सकता है, कौन से टिप्स हैं इसके लिए?
धनु राशि वालों की आर्थिक स्थिति संभली हुई है, पर आप खुश फिर भी नहीं। आप किसी भी पल कोई ऐसी गलती भी कर सकते हैं जिसकी जरूरत नहीं। थोड़ी सी शांति बनाए रखने से अपने हालात को बेहतर तरीके से समझा जा सकता है। क्या करना चाहिए समय में? आपका व्यवहार बिगड़ेगा तो घर परिवार में रिश्तों पर बुरा असर आएगा और ऐसे में लोगों के प्रति भरोसा भी कम होता चला जाएगा। ये सारी ऐसी चीजें हैं जिस ओर थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत है ताकि मुश्किलों को समय रहते संभाल लिया जाए। क्या ना करें इस समय में, काम और कारोबार से जुड़े फैसले दिल से ना करें बल्कि दिमाग से करें और रिश्तों को दिल से निभा लें, उसमें दिमाग लगाने की कोशिश ना करें। दिल और दिमाग का ये गणित किसी को भी उलझा सकता है, पर इस उलझन से बचना है तो रिश्तों में कमी ना लाते चले जाए। मकर राशि वाले ही समझ ले कि इच्छाएं इंसान को भटका देती और इंसान से गलत फैसले करवा देती। आपके ऊपर भी बहुत सारे ऐसे बनते बिगड़ते विचार हैं जिनको लेके आप व्यर्थ में दुखी होते चले जाते हैं। क्या करना चाहिए समय? दूर स्थान से जुड़ी इच्छाएं बहुत सुखद लग सकती हैं, पर हो सकता है उसके पीछे भी छुपा हुआ कोई ना कोई तूफान हो। तो किसी भी ऐसी बात को कुरेदते चले जाने से बचना होगा जिसके पीछे आपकी मुश्किलें छुपी हुई हो सकती। क्या ना करें इस समय? अपने आसपास के लोगों से या निजी जीवन में किसी से बहस ना करते चले जाएं और किसी भी ऐसी बात को बढ़ावा न देते चले जाएं जिसमें विचारों का मतभेद छुपा हुआ हो। खुद को सही साबित करने के प्रयास में रिश्तों को कमजोर करते चले जाना ठीक नहीं।
तो होता है ऐसा हमसे अक्सर कि हम खुद को इस कदर सही साबित करना चाहते हैं कि हम अपने रिश्तों को ताक पर रख देते हैं, और यही इस समय आपको नहीं रखना है, रिश्तों को प्राथमिकता देनी है। हमें भी आगे बढ़ना है और प्राथमिकता देनी है ज्योतिष गुरु अब कुंभ और मीन को।
कुंभ राशि वाले ही समझ लें कि जिंदगी में इच्छाएं बढ़ जाएं तो फैसले गलत हो जाते हैं, और जब फैसले गलत हो जाएं तो नुकसान भी हो सकता है। जबकि इस समय किसी भी तरह के नुकसान से बचने के लिए संयम बनाए रखने की जरूरत है। क्या करना चाहिए इस समय? अपनी आर्थिक स्थिति का सही आंकलन करेंगे तो आप सही फैसले भी कर पाएंगे। अपना नजरिया साफ होगा तभी परिस्थितियों का आंकलन भी सही रूप से हो पाएगा। रिश्तों के प्रति ज्यादा बनता हुआ झुकाव भी इंसान को कई बार भटका देता है। क्या ना करें इस समय? घर परिवार की खुशियां बनी हुई हैं, पर किसी प्यार के रिश्ते से जुड़ी चुनौतियों को कम ना समझें। अगर पहले से आपके मन में कोई खटका है तो आप व्यर्थ में कोई गलती भी ना करते चले। मीन राशि वाले ही समझ लें कि पैसा ही सब कुछ नहीं है। कब काम की स्थिति कमजोर हो जाए और कब पैसे की अहमियत कम हो जाए, ये हम सब ने हाल में भली भांति देखा है, समझा है और परखा है। क्या करना चाहिए? हमारी सोच बदल सकती है और जिंदगी को समझने के मापदंड भी बदल सकते हैं, पर अपना समर्पण बनाए रखना फिर भी बहुत जरूरी है, क्योंकि कुछ भी हो जाए वो समर्पण एक दिन काम जरूर करे। क्या ना करें समय? जिंदगी को देखने का नजरिया बदल चुका है और सही और गलत की परिभाषाएं भी बदल चुकी हैं। फिर भी रिश्तों की अहमियत पहले भी थी और हमेशा रहेगी। इसलिए अपने मन में कोई ऐसा विचार ना बनाए जिसके चलते रिश्तों में किसी भी तरह की कमी आती चली जाए।
तो अपनी सोच को ऐसा बिल्कुल मत बनाइए जिससे रिश्तों में किसी भी तरह की गिरावट आए। रिश्तों को इस समय संभालना, उनके साथ रहना बहुत और बेहद जरूरी है। ज्योतिष गुरु, अब वक्त आ गया है जैकपॉट को जानने का, तो किसके लिए क्या खास इशारा है, क्या खास सलाह है आज आपकी?
कुंभ राशि वालों के लिए आज के दिन में खास यह है जी कि अपने विचारों को बहुत ज्यादा संभाल के चलाने की जरूरत है। अपनी इच्छाओं को और अपनी भावुकता को संभाले रखना तो फिर भी संभव है, पर उसकी वजह से जो नुकसान बन सकता है उसे संभाल लेना आसान नहीं होता।
तो इसी के साथ वक्त है आपसे इजाजत लेने का। ज्योतिष गुरु, बहुत बहुत शुक्रिया आज के लिए।
जी नमस्कार।
तो आप सब नोट कर लीजिए हमारा ईमेल आईडी aapketaare@aajtak.com, जिस पर आप भेज सकते हैं अपना सवाल ज्योतिष गुरु तक। वेबसाइट है www.aajtak.in/taare। तो कल होगी आपसे मुलाकात ज्योतिष गुरु के साथ। आप देखते रहिए aapke taare.
नमस्कार, मैं हूं अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए aaj tak, और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर।